नमस्कार दोस्तों यह गोद्रेज 8 kg वाशिंग मसीन सेमी आउटोमेटिक और यह आपको LG वाशिंग मसीन 8 kg सेमी आउटोमेटिक दोनों में आपको सिस्टम सेम है लेकिन इसका फीचर आपको इसका कवर हटाना पड़ता है और एस्पीन के लिए जो सुठवाने वाला होता है उसको इनविल्ट दिया हुआ है और वही गोद्रेज में क्या है कि गोद्रेज में आपको जो है वाशिंग में भी जो है इनविल्ट दिया हुआ है प्लस टफन गलास फ्लोरल दिया हुआ है और एस्पीन में भी वही चीज आपको दिया हुआ है इनविल्ट दिया हुआ है प्लस टफन, फ्लोरल, जो कि कपड़ा सुखवाने का काम करता है यह, इसमें भी आपको एस्पीन टाइमर और सब दिया हुआ है, पांच मिनट का, यहाँ वास के लिए दिया हुआ है, ड्रैन, पानी खतम हो, फानी, गंदा पानी बाहर निकालने के लिए, यहाँ रेगुलर, इसमें एक फंक्शन और है, जो कि सौकवास, सौकवास में क्या होता है, कि आपको कपड़े को अगर भींगा देते हैं, तो कपड़े को दो मिनट फुलाएगा, और फिर जो है उसको राउंड करा करके, जो है, चारो तरफ जो है कपड़ा को घुमा करके, फिर जो है कपड़ा को साफ करने में मदद मिलेगा, और वही चीज आपको एलजी में भी दिया हुआ है, इसमें भी सौकवास है, जो कि 40 मिनट का है, 40 मिनट में आपको 35 मिनट ये जो है कपड़े को फुलाने का काम करेगा, और 15 मिनट जो है, आपको वास करने के लिए आपको दिया हुआ है कि सबस्क्राइब को और आपको इसकी नाफ कशिसिंग होके तो खैर देखी हैं पांट साल वारानटी मोटर दो नहीं है, पांच साल मोटर की वारानटी इसमें वह लेकिन इसमें एक बेनफित यह है कि इसका एक अब कलर अलगी है और इसमें जो है आपको शिल्टर और इसमें रोलर जेत नहीं है इसमें सॉक वास्ट है यह function इसमें दिया हुआ है प्लस वहां filter दिया हुआ है और इसमें आपको जो है inbuilt toughen glass floral के साथ में है इसमें एक function और है आपको कि पानी लेने के लिए जो है आप वासिंग के समय पानी आप अगर नल से pipe को connect कर देते हैं तो आपको वास में जितना पानी चाहिए आप पानी ले सकते हैं और यह function आपको गोद्रेज में भी है और यह function जो है आप उसी में नही के टाइम अगर करते हैं पर नल से जुड़ा रहेगा तो आपको ओ पानी इधर आ जाएगा और खंखाल करके आपको गंदे पानी को निकाल देगा और उसको सुखवाने का काम करेगा वही चीज आपको गुद्रेज में भी है दोनों में सेम चीज दिया हुआ है यहां पानी क जो है 200 वाट है और वास मोटर जो है 400 वाट का दिया हुआ है जो की एलजी में 10 वाट वास मोटर है और 260 वाट जो है आपको इस पीन में है जो की दोनों ही लगभग बराबरी है जो की इन वाटर पर भी आप इसको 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 करी सकते हैं आपको ड्रैन वाटर जो है आपको यहां से है इसमें भी यहां से है वायर जो है आप यहां देखी रहे हैं दोनों जो है बेहतर है क्वालिटी वाइज भी आपको दोनों प्रोडक्ट अच्छा है एलजी और गोद्रेज दोनों ही गोद्रेज के साथ में एक प्लस पॉइंट यह है एलजी में जो है आप को कुछ इस डिजाइन में दिया हुआ है जो कि आपको कुछ इस तरह दिखता है कि कुछ आपको इस तरह है इसमें आपको पाइप और स्पीन का कभर दिया हुआ है कि यहां पर कि और गोद्रेज में क्या है कि आपको यह थोड़ा सा इसका है वी दिया हुआ है कोई भी चीट प्रोडक्ट की क्वालिटी इसकी भी काफी बेहतर है जो कि कुछ इस तरह इसका दीख रहा है आपको थोड़ा सा जो है इसका फ्लेक्सिवल पीबीसी जो है का बना हुआ है एबियस प्लास्टिक में है और फ्लेक्सिवल है जो की गलती से भी तूट नहीं सकता है अनों आपको 5 वस्टार रेटिंग में है और आपको IACR जो दिया हुआ है 118 0.0118 और गोद्रेज का क्या है कि 0.0115 दिया हुआ है जो की पावर कंजप्शन गोद्रेज का थोड़ा सा कम है एलजी से तो कुछ इस तरह है आपको दोनों ही जबरजस्त चीज है आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए धन्यबाद रजनी इलेक्टरोनी सस्टेशन रोड मोहनिया कैमूर बिहार